हेलो एवरीवन, मैं प्रकाश सर वाराणसी से आप सभी लोगों का E-Learning With Durgesh में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो आज हम सभी लोग जो वन लीनियर प्रश्नोत्तरी है, वन लाइनर जो क्वेश्चन आंसर है, उसको हम लोग देखेंगे। वो क्रमवार तरीके से देखेंगे, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, इस तरीके से हम देखते हुए आगे बढ़े। तो शैशवावस्था से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण जो पॉइंट्स है इसको देखते हैं कि the little human being is frequently a finished product in his fourth of fifth year. मतलब एक जो छोटा आदमी वह अब चौथे चार से पाँच सालों में अपने सब कुछ फिनिश कर लेता है। कौन मानते हैं? ये फ्रायड मानते हैं। नेक्स्ट है, बालक का निर्माण काल किस अवस्था में होता है? तो बालक का जो निर्माण काल है वह शैशवावस्था में होता है। यह आप लोगों ने अभी जस्ट पीछे जितनी भी क्लासेस आप लोगों ने देखा उसके जो डिस्कशन में आपको इस उससे एक कंक्लूजन मिला होगा। शैशवावस्था कितने वर्षों तक मानी जाती है? तो जन्म से पांच वर्ष तक शैशवावस्था मानी जाती है। आप अभी जस्ट बताया कि पीछे वाले देखे थे, एक मोटी मोटे तरीके से अगर हम देखें तो जीरो से पाँच तक शैशवावस्था, फिर छः से लेकर के बारह तक जो है आपका बाल्यावस्था, और बारह से अठारह तक आपका फिर आगे वो किशोरावस्था। तो वो आप देखे होंगे मोटे तौर पे, और इसके बाद में भी इसके इसके अंदर छोटे छोटे और विभाजन हुए हैं, उसके बारे में भी हम चर्चा कर चुके हैं। फ्रायड के शब्दों में मनुष्य को जो कुछ भी बनना होता है वह चार पांच वर्षों में बन जाता है। यही बात यहाँ पर वह लिखा गया है कि किसी भी मानव, किसी भी आदमी को जो भी कुछ बनना होता है वो अपने चार पांच सालों में वो बन जाता है। ठीक, आगे देखते हैं। ये फ्रायड का शब्द है, इंपॉर्टेंट है, ये हिंदी अंग्रेजी कुछ भी है, इसको आप अच्छे से दिमाग में रख लीजिएगा क्योंकि यह क्वेश्चन जो है बनता रहता है कि मनुष्य को जो भी कुछ बनना होता है वह वह चार पांच सालों में शुरू के उसमें वो बन जाता है। ये फ्रायड का किसी सॉरी किस अवस्था को जीवन का सर्वाधिक महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण काल माना जाता है? शैशवावस्था को। क्यों? क्योंकि इसी अवस्था में मनुष्य को जो कुछ भी बनना होता है उसका एक आधार बन जाता है। इसी को देख कर करके लोग बता सकते हैं कि आगे यह बच्चा क्या कर सकता है। ठीक, अर्थात उसके बारे में कुछ भविष्यवाणी जो है वह की जा सकती है इसी शैशवावस्था को देख कर करके। चलिए आगे देखते हैं। शैशवावस्था बालक के संपूर्ण भावी जीवन को प्रभावित करती है। जैसा मैं अभी बताया कि जो शैशवावस्था है, जीरो से पांच साल का जो अवस्था है, इस यह आगे की पूरे जिंदगी के बारे में बता सकता है, अर्थात उसको प्रभावित करेगा तभी तो बता सकता है। तो संपूर्ण भावी जीवन जो आने वाला जो जिंदगी है, जो बची हुई जिंदगी, जो साठ पैंसठ साल सत्तर साल जो भी बच्चा वो चलेगा आगे, वो उसके शुरू से के चार से पांच सालों में वो सब उसके अंदर देखने को मिलेंगे। उसको देख करके कोई अच्छा जानकार रहेगा तो बता सकता है कि हाँ इसका यह रास्ता अच्छा होगा। शैशवावस्था को ही माना जाता है कौन? शैशवावस्था बालक के संपूर्ण जो भावी जीवन है उसको प्रभावित करती है, इसीलिए शैशवावस्था को क्या माना जाता है? जीवन का आधार। जीवन का आधार है, अर्थात आगे की पूरी की पूरी जिंदगी इसी पर बेस्ड होगी, ठीक, शैशवावस्था पर। नेक्स्ट है, अनुकरण एवं दोहराने की तीव्र प्रवृत्ति बच्चों में किस अवस्था में पाई जाती है? अनुकरण करके बच्चा कब सीखता है? बहुत तेज लर्निंग कर लेता है, बहुत तेज अपने वो सीख लेता है, बहुत सारे शब्दावलियों को भी जान लेता है धीरे धीरे। वो सब क्या होता है? बहुत तेज विकास होता है शैशवावस्था में।
तो कह रहे हैं अनुकरण एवं दोहराने की सबसे तीव्र जो प्रवृत्ति है वह शैशवावस्था में होती है। नेक्स्ट वाला पॉइंट है बाल्यावस्था का। बाल्यावस्था में देखते हैं क्या मिलता है। बाल्यावस्था का समय कितना माना गया है, तो पांच से बारह साल तक जो एवरेज लगभग बहुत सारे लोग माने होंगे, तो पांच से जो बारह साल तक का जो समय है वह क्या हो जाता है आपका, वह हो जाता है आपका बाल्यावस्था। ठीक, वो क्या हो जाएगा, बाल्यावस्था। आगे हम बात करते हैं बाल्यावस्था की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है, यही कि शारीरिक और मानसिक स्थिरता हो, शारीरिक और मानसिक स्थिरता होती है। बाल्यावस्था में बालकों की प्रवृत्ति किस प्रकार की अधिक होती है, जिज्ञासु होते हैं। बच्चा इसी में क्या होता है, पढ़ने जाता है। आप देखिए कि छह से बारह साल के ही अवस्था को क्या कहते हैं, प्राथमिक विद्यालय वाली अवस्था। तो बाल्यावस्था में बालकों की प्रवृत्ति जो है वह किस प्रवृत्ति किस प्रकार की अधिक होती है, जिज्ञासु होता है बच्चा। और यहाँ पे क्या था, बाल्यावस्था की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या, शारीरिक और मानसिक स्थिरता। बाल्यावस्था में बालक में समूह सामूहिक प्रवृत्ति की प्रबलता होती है। बच्चा धीरे धीरे समूह में जो है आ, काम करने लगता है तो बहुत प्रबल होता है। करें कितना होता है, बहुत बहुत होता है। सामूहिक प्रवृत्ति की प्रबलता होती है, बहुत प्रबल। ठीक, जिज्ञासु को होता है सहसा बाल्यावस्था में बहुत ज्यादा बाल्यावस्था हो गया। अब हम लोग देखेंगे किशोरावस्था से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बात। किशोरावस्था के बारे में देखते हैं। जो एडोलेसेंस है, adolescence is a period of great stress and strain, storm and strike. अब देखिए अभी स्टैनले हॉल वाली जो आप लाइन पढ़ेंगे बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। जब स्टैनले हॉल वाली जो आगे आएगी लाइन उसे आप पढ़ोगे बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अभी आगे चलते हैं कि यह किशोरावस्था क्या है। यह एक ऐसा महान समय है जो तूफान, तनाव है, सब कुछ उसी में है, तमाम विरोध, मतलब बहुत सारा चीज उसमें होता है, संघर्ष, तनाव, तूफान सब अभी आगे आएगा, देख लेंगे। किशोरावस्था का समय कब है, बारह से अट्ठारह। मैं बताया हूं, अभी फिर बता दे रहा हूं कि मोटे मोटे तौर पे जीरो से पाँच साल के बच्चे को क्या कहते हैं, शैशवावस्था में कहा जाता है। छः साल से बारह साल तक के बच्चे को हम बाल्यावस्था में लेते हैं, और बारह से अट्ठारह साल तक जो है उसको हम लोग किस में ले लेते हैं, किसमें, छः का पाँच साल से ही कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। पीछे भी आप पाँच साल ही पढ़े थे तो पाँच साल ही कर लीजिए, क्योंकि वो यहाँ पर कंटिन्यूटी वाली वैल्यू ले रहे हैं, ठीक है, जहाँ से खत्म हो रहा है उसको छोड़ के आगे वाले नहीं। कुछ लोग हैं जो आगे वाले पे भी लिखे हैं, तो आप यहाँ पे ऐसे ही लिखो, भ्रम नहीं होना चाहिए। तो जीरो से पाँच, पाँच से बारह, पाँच से बारह और बारह से अट्ठारह, इस तरीके से ये मूल रूप से तीन तरीके से आप लोग यहाँ पर पढ़ रहे हैं। तो किशोरावस्था का समय कब से कब है, बारह से अट्ठारह। स्टैनले हॉल आगे, इनके अनुसार किशोरावस्था संघर्ष, तनाव, तूफान तथा विरोध की अवस्था है। कौन बोले? स्टैनले हॉल बोले। और इन्हीं के अनुसार पता है कि किशोरावस्था बहुत समस्याओं वाला बहुत एक तरीके से तूफानी है, बच्चे की जिंदगी में सबसे ज्यादा तूफान लाता है।
किशोरावस्था की विशेषताओं को सर्वोत्तम रूप से व्यक्त करने वाला एक शब्द है, क्या जानते हैं? परिवर्तन। क्यों? क्यों इसका नाम परिवर्तन है? क्योंकि इसी समय में 12 से 18 साल में ही बच्चे के अंदर बहुत सारा परिवर्तन होता है, बहुत सारा परिवर्तन होता है। उसके शारीरिक भी विकास बहुत तेज होता है, मानसिक विकास बहुत होता है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? अच्छा आगे देखते हैं, एज ऑफ प्यूबर्टी, इसको हम बोलते हैं पूर्ण किशोरावस्था। क्या बोलते हैं? पूर्ण नहीं, पूर्व होना चाहिए ना, पूर्व किशोरावस्था, ठीक। वो क्या हो जाएगा? एज ऑफ प्यूबर्टी। अगर आप पीछे भी पढ़े थे याद होगा, एज ऑफ प्यूबर्टी, ठीक है, किशोरावस्था जस्ट पहले, माने एक तरीके से वो अब किशोर में ही आएगा, वो किशोरावस्था में ही आप देख लीजिए कि पूर्व और उत्तर जो भी आप लेते हैं उसी के समय। अब इसमें बहुत सारे अब अंगों का विकास वगैरह, बहुत सारे परिवर्तन देखने को मिलते हैं। किस वर्ष के बीच लड़कियों की लंबाई और मांसपेशियां तेजी से बढ़ती हैं? 12 से 14 साल के बीच में, और 13 से 15 या कहिए 14-15 में लड़कों में बहुत तगड़ा होता है ना, पहले आप लड़कियों में देखने को जाता है। किस अवस्था को यौवन एवं बाल्यावस्था के मध्य पड़ने वाला संधिकाल कहते हैं? जो वह संधि के बारे में बात कर रहे थे, किशोरावस्था। इसी एक किशोरावस्था को यह माना जाता है कि बाल्यावस्था से प्रौढ़ अवस्था के बीच का या कहिए युवावस्था के बीच का क्या है, एक समय है। इसमें ट्रांजिशन पीरियड हम कहते हैं, मतलब एक में से दूसरे में बच्चा कन्वर्ट हो रहा होता है, चेंज हो रहा होता है, ठीक। तो यही वाला है। आगे देखते हैं, यौवन माने वही युवावस्था। किशोरावस्था के कौन से वर्ष सबसे अधिक तूफानी होते हैं? लो ये भी बता दो अब। तो तेरह से लेकर के सोलह साल तक जो होता है बहुत तूफानी होता है। किशोरावस्था में भी जो उम्र आप बारह से अठारह देख रहे हैं, इसमें जो तेरह से सोलह वाला समय होता है बहुत तूफानी होता है, बहुत। हम्म किन वर्षों के बीच लड़कों की लंबाई और मांसपेशियां तेज बढ़ती है? देखो लड़कों के लिए चौदह से अट्ठारह बता दिया गया, चौदह से अट्ठारह। लड़कियों में आप देखें अभी बारह से चौदह में वो थोड़ा सा मांसपेशियां लंबाई वगैरह बढ़ती हैं। यहाँ चौदह पंद्रह, पंद्रह सोलह, चौदह सोलह, अठारह भी मान लीजिए, ठीक है, यहाँ तक भी होता है। तो चौदह से अट्ठारह तक जो आप जो फैक्ट मिल रहा है फैक्ट करिएगा, क्योंकि यही फैक्ट के साथ में आपको परीक्षा में देना है, ठीक है। चौदह से अट्ठारह। घनिष्ठ और व्यक्तिगत मित्रता उत्तर किशोरावस्था की विशेषता है, यह किसने कहा? यह वैलेंटाइन ने कहा। वैलेंटाइन, वैलेंटीन जो भी थे इन्होंने। घनिष्ठ और व्यक्तिगत मित्रता, व्यक्तिगत माने अब जो है व्यक्ति व्यक्ति से जो मित्रता बनेगी खुद की, प्राइवेट जिसको बोलते हैं, ये क्या हो जाएगा? ये वैलेंटाइन। आगे देखते हैं प्रौढ़ावस्था के बारे में, चलिए देख लेते हैं। अब आप कहेंगे गुरुजी अभी तो आपने शैशवावस्था और फिर उसके बाद में बाल्यावस्था और फिर किशोरावस्था तीन में बताए थे। हाँ, अब आगे थोड़ा प्रौढ़ होगा तो प्रौढ़ के बारे में थोड़ा बहुत देख लीजिए, उसके बाद फिर वृद्धावस्था में भी थोड़ा बहुत देख लीजिए, कुछ उससे संबंधित कुछ पॉइंट्स हैं तो वो कभी कभी एग्जाम में आ सकते हैं। प्रौढ़ावस्था को किस आयु के वर्ग में रखा गया है? तो यह 21 से 40 साल के लिए कहा गया है कि यह प्रौढ़ है। क्या है? प्रौढ़ है। यह कैसी अवस्था मानी जाती है? तो यह अवस्था व्यवहारिक जीवन की अवस्था कही जाती है। क्या कही जाती है? व्यवहारिक जीवन की अवस्था।
ना। आगे चलिए देख लेते हैं, इसके आंसर में देख लेते हैं। यह अवस्था व्यवहारिक जीवन की अवस्था कही जाती है। इस अवस्था में व्यक्ति अपने जीवन के लक्ष्यों को पाने की कोशिश करता है। सबसे अधिक विकास इसी अवस्था में होता है। कौन है? प्रौढ़ अवस्था में विकास क्या हो, पूरी पूरी लगभग पूरी जिंदगी का सबसे बड़ा भाग इसमें वो बिताता है। आप खुद सोचिए कि इक्कीस से चालीस साल, बीस साल तक का जो समय है, जो पूरा का पूरा बाल बच्चे लाना, परिवर्तन करना, सब सारा कंडीशन इसी में होता है। उसके बाद तब आती है मध्य अवस्था। मध्य अवस्था क्या होता है? मध्य अवस्था की आयु इकतालीस से साठ साल, अर्थात आगे के जो बीस साल है यह इसमें गया है मध्य अवस्था में। अब बाल बच्चों के विवाह शादी का समय आ जाएगा। मध्य अवस्था कैसी अवस्था कही जाती है? इस अवस्था में व्यक्ति अपने पारिवारिक दायित्वों को पूर्ण करने की स्थिति में होता है। पारिवारिक दायित्व क्या होते हैं? बच्चों को पढ़ाना, लिखाना, विवाह शादी करना, ये सब सारे उसी में आएंगे ना। इस समय व्यक्ति सुख, शांति और प्रतिष्ठा से जीने की कामना करता है। भाई अब वो पूर्णतया समाज में रहने लगता है तो समाज में उसकी मान मर्यादा को लेकर के बहुत ज्यादा चिंतित रहता है। फिर तो वो अब सुख, शांति, प्रतिष्ठा वो किसी तरीके का अब लफड़ा नहीं चाहता है। जो तूफान अपना झेला था वो तूफान अब उनके बच्चों में, अब मतलब उनके बच्चे लगभग लगभग जब तक इकतालीस से साठ में, अर्थात पैंतालीस, पचपन, चालीस का पचास पचपन में अगर जब होंगे, समझ लीजिए कि इनके बच्चे जो है पंद्रह सोलह साल में आ जाएंगे। मतलब अब इस समय जब यह तूफान और तनाव की अवस्था में रहेंगे इनके बच्चे, तब इस समय ये सुख और शांति की प्रतिष्ठा करते हैं। अब सोचो जब सुख शांति की कामना करेंगे, उसमें वो अपने में सोचेंगे कि कोई झमेला ना हो, उसमें बच्चा झमेला करने को आतुर रहता है, भूल गए अपने दिन, हाँ, तो वही वाली समस्या। तो अब सोचो कि वो अगर परेशान रहेगा तो बच्चों बच्चों से ही, परिवार से ही परेशान रहेगा कि यार यही लोग कभी कुछ ऐसा ना कर दे जिससे समस्या खड़ी हो जाए, हम्म, क्योंकि यहाँ तूफान यहाँ चला जाता है। फिर आती है वृद्धावस्था। वृद्धावस्था कब से शुरू होती है? साठ वर्ष के बाद वृद्धावस्था। उसके बाद सारा तामझाम सब छोड़ दो, अब वृद्धा वृद्ध हो गए हैं। कुछ लोगों जब पीछे जो लोग विवाह शादी के रहते हैं, कुछ बच्चे उनके पीछे रह जाते हैं, तो साठ साल में भी उनके मजबूरी रहती है कि विवाह शादी करना है। अदरवाइज साठ साल तक सारे घर के इन सब कार्यों से, दायित्वों से निवृत्त होकर करके व्यक्ति क्या करता है अब अपने आनंद के लिए। जानते हैं अंतिम समय में क्या होता है? अंतिम समय अगर व्यक्ति अपने हिसाब से जितने कार्य किए थे अगर उसको सफलतापूर्वक कर लेता है तो उसको सुखद महसूस करता है, और अगर उसको सफलतापूर्वक नहीं कर पाता है, बहुत सारी गलतियां किया रहता है, तो वो सब सारी चीजें उस टाइम पर रिमाइंड होती है और उसका फिर वो वाला जीवन, आगे वाला जीवन क्या होता है, दुखद होता है। फिर वो बहुत आगे के जीवन को बड़ा दुखद महसूस करता है। और पूरा जितना चाहा था उस तरीके से करते करते आगे निकल गया है तो बहुत मस्त महसूस करेगा, एकदम खुश महसूस करेगा, बड़ा सुखद महसूस करेगा जिंदगी। और अदरवाइज फिर कहेगा जिंदगी मारो बहुत व्यर्थ थी, बहुत बेकार जिंदगी थी। ठीक, तो अब आप लोग सोच लीजिए कि किस टाइप का भाई जिंदगी और किस टाइप का होना चाहिए और किस टाइप का हुआ। ठीक, तो यह उस पर।
चलिए आगे देखते हैं, कुछ और महत्वपूर्ण बिंदु है, इस पे हम लोग चर्चा करेंगे। जो छोटे छोटे जो पॉइंट्स होते हैं ना, इनको आप लाइन बाय लाइन दो बार चार बार अगर प्रैक्टिस कर लोगे तो इसको कर लोगे। इसीलिए इस वाले क्लास को हम अलग रख लिए कि जो पॉइंट वाले हैं इसको अलग रखेंगे। तो सबसे पहली पॉइंट, बालक के विकास की प्रक्रिया जन्म या प्रसव पूर्व प्रारंभ हो जाती है। ध्यान देना, जो विकास वाला सिस्टम है यह जन्म से या कहिए प्रसव पूर्व, प्रसव पूर्व से ही हो जाती है। बहुत सारे लोग प्रसव पूर्व ही माने हैं, गर्भ से लेकर करके जानते ना कब्र तक, वहां तक वो लाइन याद होगी। तो कह रहे हैं कि यह जो विकास की प्रोसेस है यह कब स्टार्ट हो जाता है, तो प्रसव पूर्व प्रारंभ हो जाता है। एक नवजात शिशु का कद या ऊंचाई उन्नीस दशमलव पांच इंच या लगभग साढ़े इक्यावन सेंटीमीटर। जो सबसे बच, जो छोटा बच्चा पैदा होता है उसकी जो लंबाई है, ठीक पैर से सिर तक की, वो अगर आप देखेंगे तो कितना होता है, उन्नीस दशमलव पांच इंच या फिर साढ़े इक्यावन सेंटीमीटर, ठीक लगभग आधा मीटर। एक नवजात शिशु का भार वजन साढ़े सात पाउंड या तीन दशमलव दो किलोग्राम का होता है। ये देखो डाटा बहुत फैक्ट है, ये सब सीधे सीधे अगर पूछे जाते हैं तो बहुत सारे लोगों का गलत हो जाता है, और खास तौर पे जो लोग नए एग्जाम दे रहे होते हैं उनका पक्का गलत हो जाता है, क्योंकि वो इन सब छोटी डाटा को ध्यान नहीं देते हैं कि हाँ ये सब छोटी डाटा भी एग्जाम में पूछे जाएं, उनका गलत हो जाता है। और जो लोग यहीं कुछ पढ़े रहते हैं, अनुभवी लोगों के साथ जिए रहते हैं, उनका सुने रहते हैं, तो दिमाग काम कर जाता है। अक्सर करके नए लोग बच्चे गलत कर देते हैं। तो एक नवजात शिशु का कद साढ़े इक्यावन सेंटीमीटर साढ़े उन्नीस इंच, और एक नवजात शिशु का जो भार है वो साढ़े सात पाउंड या फिर थ्री पॉइंट टू के जी इतना होता है। तीन से छह वर्ष तक का बच्चा अर्ध स्वप्नों में रहता है, मतलब वो पूर्णतया भी पूरे रियल लाइफ में मतलब वो अभी नहीं आया है। यह इन यह विचार किसका है, थार्नडाइक का है। तो यह लाइन ध्यान देना कि तीन से छह वर्ष तक का बच्चा अर्ध स्वप्नों में रहता है, यह किसका कथन है, थार्नडाइक का विचार है, थार्नडाइक का। मनुष्यों को जो कुछ बनना होता है प्रारंभ के चार पांच वर्षों में बन जाते हैं, ये फ्रायड कहते हैं। नवजात शिशुओं में हड्डियों की कुल संख्या दो सौ सत्तर होती है, जब वो बड़ा होने लगता है धीरे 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 वो फिर दो सौ छह आ जाता है। बालक के दांतों का निर्माण जन्म से पूर्व ही प्रारंभ हो जाता है। वो अलग बात है कि हमको जन्म के बाद धीरे धीरे दिखाई देता है, लेकिन वो विकास अंदर से पहले ही हो जाता है, फिर कुछ महीने बाद में फिर हमको बाहर निकलते दिखाई देता है। जन्म के समय बालक बालिका से जीरो पॉइंट सात, जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर लंबा होता है नॉर्मली। अभी बहुत अध्ययन के बाद देखा गया होगा, नहीं अदरवाइज सोचो कि एक ही माता की संतान होते हैं, एक बच्चा, एक, एक लड़का, एक लड़की। अब वो एक, एक चार साल तीन साल का गैप होता है, थोड़ी ना कोई नाप के बैठा है, और वो पच्चीस पचास तो पैदा करके थोड़ी ना नाप करके एवरेज मिलाया जा रहा है। बहुत सारा अध्ययन के बाद में यह पाया गया कि नॉर्मली देखा जाता है कि लड़के थोड़ा सा बड़ा हो जाते हैं, तो कितना zero point five centimetre, zero point five centimetre पता नहीं कितना जानते हो, इतनी सा आएगा बस, इतनी सा, इससे ज्यादा नहीं आएगा। जीरो पॉइंट फाइव जो आता है वो आप देख दिखाई दे रहा होगा मेरा गोली, ठीक इतना, ए इतना सा बस, इतना सा।
इतना से केवल आता है, इससे ज्यादा नहीं आएगा। अब इतनी सी बताओ अंतर लोग नाप के बैठे हैं भाई, अनुभव है, ज्ञान है और डाटा भाई है, है तो ठीक है। तो जीरो पॉइंट फाइव से इतना तो ज्यादा ध्यान देना। ये अगर मैं एक्चुअल में बता दूं कि मान के चलो कि इतना एक सेंटीमीटर होता है ना, तो इतना कर रहे हैं आधा सेंटीमीटर, इतना जो मैं इस पे अंगुली ले, ले रहा हूं, थोड़ा सा अगर ध्यान नजदीक से देखें, ये अगर एक यहाँ से एक अंगुली के बीच की गैप देखेंगे अगर, तो ये लगभग लगभग पौना इंच हो जाता है। मतलब हम आपको बता दें लगभग दो सेंटीमीटर हो जाता है। तो दो सेंटीमीटर अगर मैं यहाँ से बात कर दूं कि यहाँ पे अगर यहाँ से यहाँ तक अगर दो सेंटीमीटर तो एक सेंटीमीटर और इतनी का, अब सोचो कितने की बात कर रहे हैं। एक जो पेन की मोटाई होती है लगभग ही एक सेंटीमीटर के ऐसे डायमीटर देखोगे तो लगभग एक सेंटीमीटर आएगा, इसका आधा। अब अब उतने पे सोचो कैलकुलेशन कैसे किया गया, समझ में नहीं आता। हमको लगता है कभी कभी कि जो है कैसे नारायण श्री हरि, ऐसा भी हो जाता है कि कभी कई अलग अलग माताओं के बच्चों को अगर मिलाया जाए तो वैसे भी वो अगर दो बेटियां भी पैदी पैदा होती हैं तब भी वो छोटी मोटी थोड़ी बहुत आगे पीछे हो जाएंगी, नाप के तो एकदम नहीं आती होंगी। हो सकता है किसी किसी माता की हाइट थोड़ी छोटी हो तो बच्चा थोड़ा छोटा पैदा होगा, ये भी तो हो सकता है। लेकिन भाई ये जीरो पॉइंट फाइव मतलब ये इतने इतने डिस्टेंस का जो है इन्होंने इतने डिस्टेंस का, अगर आप लोग समझ रहे होंगे, हालांकि आप लोगों का मोबाइल छोटा बड़ा होगा तो आप जैसा भी हो, एक सेंटीमीटर एक सेंटीमीटर लगभग हम लोग दिखाते हैं ऐसे ऐसे पंद्रह सेंटीमीटर का स्केल होता है। अब आप उस पर एक्चुअल जो लेंथ थी मैं बताया, अंगुली पे अगर आप देखोगे समझ में आएगा। एक पेन एक सेंटीमीटर है, इसका आधा। हाँ, हम कभी सोचते हैं तो हमको सोचते हैं कि ये कैसे इतना निर्धारित कर लेते हैं। मूल संकरित अवस्था का काल सात से ग्यारह वर्ष होता है। संकरित अवस्था, ठीक, जो मिक्सर वाला होता है, सात से ग्यारह वर्ष, जिसमें बहुत सारा चेंजेस जो बहुत सारा मिलेगा। मनोवैज्ञानिकों के अनुसार छोटे बच्चों को पांच वर्ष की आयु में स्कूल भेजना चाहिए। पांच वर्षों की आयु में, हम लोग छह वर्षों की आयु में स्कूल जाते हैं तो पांच छह वर्ष यही मान लिया गया। और अब तो ऐसे ऐसे मनोवैज्ञानिक हो गए हैं जो कहेंगे नहीं नहीं तीन साल की अवस्था में स्कूल भेज दो। अब भाई क्या किया जाएगा? अब तो ऐसा भी माना जाएगा कि नहीं नहीं ये बोर्ड परीक्षाएं नहीं होना चाहिए, बोर्ड परीक्षा क्लास टेंथ में होना शिक्षा के लिए बहुत ही बहुत नुकसानदायक था, बहुत गलत था, इससे बच्चे के अंदर पूर्ण विकास नहीं होता था। अब यह आइडिया बता कर करके आगे कहा जाएगा कि अब क्लास टेंथ से बोर्ड एग्जाम खत्म हो जाएगा। जब कक्षा आठ तक की परीक्षाएं बोर्ड से जो होती थी थोड़ा टाइट होता था, खत्म हो गया, तो आठ तक पास करना अनिवार्य हो गया, तो कैसे बच्चे आ रहे हैं। और जब ये टेंथ में बोर्ड अगर खत्म हो जाएगा तो सोचो कि अब क्या होगा। अच्छा, एक और मजे की बात सोचो, जब ये टेंथ वाले बोर्ड खत्म हो जाएगा, यह बच्चे जब तीन चार साल बाद में किसी एग्जाम में जाएंगे सिलेक्शन के लिए, और वहां पर जब इनके साथ में जो इसमें प्रमोट होकर के आए हैं, जब ये रहेंगे और उनका नंबर इनका नंबर, तो हो सकता है इनका नंबर भाई ज्यादा आ जाए, बोर्ड एग्जाम में होगा ज्यादा नंबर दे के स्कूल वाले पास कर देंगे। तब अगर मेरिट वाली बात आएगी, नहीं मेरिट से होगा, तो यही जो प्रमोट हुए हैं ना चिल्लाएंगे, तब ये लड़ेंगे, फिर ये कहा जाएगा कि मेरिट सिस्टम हटाओ या इनको हटाओ उनको हटाओ, क्लास टेंथ का नहीं जोड़ा जाएगा, इसका नहीं जोड़ा जाएगा, सब धीरे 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 पूरा सिस्टम है, माने सब बच्चे जो नीचे से ऊपर आए ना सब चौपट हो जाएगा सिस्टम, हमको तो यही लगता है। अब आप लोग भाई लगता होगा बुद्धिजीवी है नहीं, बढ़िया है तो ठीक है, बढ़िया है तो कुछ दिन और बिताइए, फिर आप हमसे जरूर बताइएगा कि किस तरीके से बढ़िया है। सामान्य बालक 9 से 15 माह की आयु में मध्य ध्वनि उच्चारण करता है, माने बहुत तेज नहीं बहुत स्लो नहीं, उतना। एलिमेंट्री स्कूल की आयु 6 वर्ष होती है, माने जो प्रारंभिक स्कूल की आयु है 6 वर्ष होती है। अब आगे जब जानते हो ना नई सिस्टम आ रहा है तो उसमें कितना हो जाएगा, अब बच्चा और नीचे से पढ़ने जाएगा। वैलेंटाइन ने शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल कहा है कि इसमें सिखाइए बच्चों को, बड़े अच्छे से सीखेंगे, ज्ञान आएगा उनके अंदर। नेक्स्ट पॉइंट है, शैशवावस्था में बच्चे का संवेगात्मक विकास उत्तेजनापूर्ण होता है, उत्तेजनापूर्ण होता है, बड़े तेजी से होता है, उत्तेजित तरीके से। सबसे तेज शारीरिक विकास शैशवावस्था में होता है, शारीरिक विकास जो है सबसे शैशवावस्था में होता है। इन सभी के बारे में हम पीछे क्लास कर चुके हैं। शैशवावस्था द्वारा जीवन का पूरा क्रम निश्चित होता है, यह एडलर का कथन है कि शैशवावस्था द्वारा जीवन का पूरा क्रम निश्चित होता है। शैशवावस्था से ही बता सकते हैं आप कि वह आगे क्या होगा ना, तो उसी को आधार बना करके फिर कह रहे हैं कि जीवन का पूरा क्रम निश्चित होता है शैशवावस्था द्वारा। बाल्यावस्था समूह एवं चुस्ती की आयु होती है, ठीक। बाल्यावस्था में बच्चे जो है समूह बना कर करके बड़े चुस्त तरीके से दूसरे तरीके से काम करते हैं, एक्सरसाइज वगैरह तमाम करते रहते हैं। राज बताए कि बाल्यावस्था को कि मिथ्या परिपक्वता है, बच्चा खुद में सोचता है कि हम, हम परिपक्व हो गए हैं, हम बड़े जिम्मेदारी से काम कर रहे हैं, यह निर्णय नहीं ऐसा होना चाहिए, लेकिन वैसा होता नहीं है। वो अंदर से दिखाने की कोशिश करता है कि हम बड़े परिपक्व हैं, तो मिथ्या परिपक्वता कहते हैं, रास बताएं इसको। बाल्यावस्था में बालक बाह्य केंद्रित होता है। अच्छा, यही रास है ना जो मच्छरों के पेट में पहली बार ताक झाँक किए थे। आगे देखते हैं, बाल्यावस्था में बालक बाह्य केंद्रित होता है, कुछ छुपाता नहीं है, अंदर में नहीं, वो सब हर चीज को ट्राई मारता रहता है, बताता रहता है, कुछ नहीं छुपाएगा। बाल्यावस्था में संग्रह करने की प्रवृत्ति पाई जाती है, जैसे लड़के हैं तो वह अपने खिलौने वगैरह या कुछ जो उसको समझ में आता है अच्छा चीजें उसको अपने पास रखता है। लड़कियां हैं तो गुड़िया वगैरह या चूड़ियां वगैरह या फिर वो कलर वगैरह, इन सब चीजों को अपने पास रखती हैं, मतलब कलेक्ट करने की कोशिश, संग्रह करने की कोशिश करती हैं। वह अवस्था जिसमें शर्म तथा गर्व जैसी भावना का विकास होता है वह बाल्यावस्था ही होता है। मतलब यहां से धीरे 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 क्या हो जाएगा, अब यह शर्म वगैरह वाली बातें आने लगेगी। वो बच्चे अपने ही समजात लिंगों के साथ में रहना पसंद करते हैं, माने लड़कियां तो लड़के के साथ में, लड़कियां तो लड़कियां के साथ में, ऐसा। अब धीरे धीरे कोशिश इधर होगा यहीं, उनको थोड़ा शर्म आएगी कि नहीं हम उधर नहीं जाएंगे, इधर। प्राथमिक विद्यालय में प्रवेश की अवस्था है बाल्यावस्था। मैं बताया हूं कि बच्चा 5 से 12 साल की अवस्था में इसी में जो है विद्यालय जाता है, पूर्ण रूप से जो है प्राथमिक विद्यालय में पढ़ता है, कक्षा 1 2 3 4 5, और इन सब में लगभग 5 साल लगते हैं, तो 5 से 11, 5 6 से 12, इस तरीके से पूरा समय लगभग वो उसमें तक कोई बच्चा थोड़ा सा पहले थोड़ा सा बाद में इस तरीके से भी जाता आता रहता है क्लास में, तो हो जाता है।
बाल्यावस्था वास्तविक जगत में प्रवेश की अवस्था है, माने अब बच्चा क्या है, घर से बाहर निकला है, अब वो स्कूल जा रहा है, बच्चों के साथ रह रहा है, कुछ एक्टिविटी करेगा, तो वह वास्तव में अब जगत में क्या किया है, प्रवेश किया। अब उसके अंदर जो है थोड़ा आएगा कि हाँ, हम हमारे घर के अलावा भी कुछ है बाहर, हम जो अभी घर पे सिंघम बन के बैठे थे ऐसा कुछ नहीं, अभी बाहर भी हमको सिंघम बनना है। बाल्यावस्था में बालक समवयस्क समलिंगियों से संपर्क करता है, माने अपने उम्र के अपने ही लिंगों वाले के साथ, लड़के हैं तो लड़कों के साथ में, लड़कियां तो लड़कियों के साथ में संपर्क रखना चाहता है, रखता भी है। बाल्यावस्था सामान्यतः बालक का व्यक्तित्व बहुमुखी होता है बाल्यावस्था में, अर्थात बच्चा जो है बहिर्मुखी होता है। बहिर्मुखी का मतलब समझ रहे हैं ना, तो कुछ छुपाएगा उपाएगा नहीं, मतलब मतलब गुपचुप नहीं बैठेगा, वो बहुत चंचल होता है। बाल्यावस्था में शिक्षा सामूहिक खेलों एवं रचनात्मक कार्यों के माध्यम से दी जाती है, क्योंकि बच्चा उस समय स्कूल जाता है, घर से निकला है, मित्रों के साथ रह रहा है, तो खेलेगा भी, कूदेगा भी, एक्सरसाइज वगैरह सब कुछ करेगा। तो अब उसको वो सब सारे काम बंद करके सिखाओगे तो नहीं सीख पाएगा। तो सामूहिक खेलों, रचनात्मक कार्यों, उन्हीं के माध्यम से शिक्षा दी जाती है और उसी के माध्यम से सीखते हैं। पूर्व किशोरावस्था अत्यंत द्रुत एवं तीव्र विकास का काल है, माने बहुत तेज उसमें बदलाव होता है। किशोर ही वर्तमान की शक्ति और भावी आशा को प्रस्तुत करता है। एक क्रो एंड क्रो का कथन है कि किशोर ही हैं, लोग नहीं कहते हैं ये शक्ति वो शक्ति युवा शक्ति, तो युवा शक्ति का वो किशोर में आइए। अब जैसे युवा शक्ति के लिए दूसरे लोग चिल्ला रहे हैं, किशोरों के लिए कहा गया है कि किशोर ही वर्तमान शक्ति और भावी आशा को प्रस्तुत करता है, यह क्रो एंड क्रो का मानना है। ठीक, और माननीय श्रीमान जी का मानना है कि भारत नए भारत में बहुत सारे युवा हैं, इसलिए पूरे भारत जो है नई युवा शक्ति से लबालब है। अब वो किस दिशा में उस शक्ति का प्रयोग कर रहा है उसको फील्ड नहीं दिया जा रहा है। अरे उसको फील्ड दीजिए भाई, वो युवा है, तमाम तमाम जब है जो उसके पास शक्ति है तो शक्ति का सही प्रयोग भी तो करे कि बस केवल शक्ति है बहुत ज्यादा, उसको उसका कार्यक्षेत्र नहीं दिया जा रहा है तो क्या करेगा। बालक का शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक विकास किशोरावस्था में पूर्णता को प्राप्त होता है। मैं बताया भी हूं कि बच्चा जब तक ये सब विकास, हाथ पैर का विकास हो रहा है तब तक अभी बालक है, उसके बाद बालक नहीं है। अब वह परिपक्वता की ओर चलेगा, अपने परिपक्वता को बढ़ाएगा, स्टेबिलिटी आएगी उसके अंदर। अब उसके बाद विचार में तो अब आगे वाली लाइफ स्टार्ट हो जाएगी। किशोरावस्था बाल्यकाल अथवा प्रौढ़ावस्था के मध्य की अस्थिरता अवस्था अस्थिरता की अवस्था है, माने बाल्यकाल और प्रौढ़ा, प्रौढ़ा क्या कह सकते हैं, युवावस्था। ठीक, बाल्यकाल और युवावस्था के बीच का एक जो है वो अस्थिर, माने स्थिर नहीं रहती है, वो बदलती रहती है, बहुत तेजी से उसमें बदलाव होता है। एक वहीं एक स्टेज है जिसमें बहुत तेजी से बदलाव होता है। किशोरावस्था की प्रमुख वैज्ञानिक विशेषता पूर्ण संवेगात्मक विकास के कारण स्थायित्व एवं समायोजन का अभाव है। माने इतना तेज उसमें बदलाव होता है, स्टेबिलिटी नहीं हो पाती है, ठीक है, इसीलिए स्थायित्व एवं समायोजन का थोड़ा सा अभाव हो जाता है, बच्चा अपने आप को मैनेज नहीं कर पाता है, तमाम चीजें उसमें बदलाव हो रही होती हैं, ठीक है, तो उसको आप याद रखिए। मनोविज्ञान के अनुसार बाल विकास की सर्वाधिक जटिल अवस्था कौन सा है? वह किशोरावस्था है। बहुत जटिल अवस्था है भाई, बदलाव होता ही बहुत ज्यादा। स्टैनले हॉल कहाँ के थे? अमेरिका के मनोवैज्ञानिक थे, ये भी याद रखिएगा। स्टैनले हॉल ने किशोरावस्था को चार शब्दों या तत्वों में परिभाषित किया है। क्या? कि यह अवस्था जो है संघर्ष, तनाव, तूफान एवं विरोध की अवस्था है। कैसा? संघर्ष, तनाव, तूफान एवं विरोध की अवस्था है किशोरावस्था। यह अमेरिकी मनोवैज्ञानिक स्टैनले हॉल ने अपने शब्दों में इन चार शब्दों का प्रयोग कर करके उन्होंने बताया कि किशोरावस्था क्या है। आगे देखते हैं, किशोरावस्था के बाद बालक वास्तविक जगत में आ जाता है। बाल्यावस्था में वो जुड़ जुड़ना प्रारंभ होता है, अब धीरे धीरे वो प्रवेश करता था वास्तविक जगत में, लेकिन अब जब वह किशोरावस्था के बाद माने अब चेंजेस वगैरह हो गए, अब वह वास्तविक जगत में आ जाएगा, अब उसको रियल संसार में आ जाएगा, विवाह शादी करा दिया जाएगा, नौकरी फौकरी अपना अगर भाई मिल जाता है तो अच्छी बात है, मिल जाना चाहिए लोगों को। किशोरावस्था के बाद नौकरी वगैरह मिल जाता है कि लोग जो तमाम देख रहे थे सपना वो साकार करें, अब आगे बढ़ें कि जो है जिंदगी भर सपने देखेंगे। किशोरावस्था में बालक अपने व्यवहार की सामाजिक स्वीकृति चाहता है। बताया ना कि जो करना चाहता है, जो कर रहा है, वो सोचता है कि हम जो कर रहे हैं वो सही है और लोग उसको सपोर्ट करें। सामाजिक स्वीकृति माने जब वो करे तो समाज में अब भाई अब अपना एक स्थान बनाना चाहता है। किशोरावस्था में बच्चे अपने संपर्क समूह में सक्रिय सदस्य हो जाते हैं, अर्थात अब वह सक्रिय रूप से काम करेंगे, अपने जिम्मेदारी से काम करेंगे। ऐसा नहीं कि घर से तुम्हें लाना, तुम्हें लाना, पापा का चुरा लाना, ऐसा कुछ भी नहीं है। अब वो खुद जो करते हैं, मतलब वो मतलब एक तरीके से जिम्मेदारी पूर्ण तरीके से धरातल पे वास्तव में आते हैं, हाँ, वास्तविक संसार में। सामाजिक व्यवस्था में परिपक्वता किशोरावस्था में आती है। बताया ना कि जो सामाजिक व्यवस्था है, कौन बड़ा है कौन छोटा है, ये रिलेशन है, यहाँ जाना चाहिए वहाँ उठना चाहिए, विवाह शादी यहाँ पे क्या कैसे हो, आ, किसके यहाँ कौन सा त्यौहार मनाया जा रहा है, कौन सा फंक्शन चल रहा है, किसके यहाँ किसकी शादी है, उसमें हमको क्या करना चाहिए, वहाँ जाकर भद्रता का कोई ऐसा कुछ भी नहीं, मतलब हर चीज़ हर तरीके से अब उसका समाज में भाई कीमत बढ़ गई है, धीरे धीरे बढ़ रही है, ठीक। अब उसकी वह परिपक्वता, अब उसकी बात की कीमत अब आएगी समाज में, क्यों नहीं आएगी? अब बब्बा दद्दा लोग जो बाबू थे धीरे धीरे बूढ़े हो रहे हैं, वो कहीं जाएंगे भी नहीं, बहुत जगहों पे पहुंचेंगे नहीं, बहुत सारे कार्यक्रमों को अब वो बच्चा ही खुद ही निपटाना प्रारंभ कर देगा, तो सब तो आएगा ही आएगा। शक्तियों तथा संवेदनशीलता शक्तियों तथा संवेदनशीलता, अवलोकन, प्रत्ययीकरण, स्मृति, ध्यान, कल्पना, चिंतन, बुद्धि, तर्क, इन सभी में क्या हो जाएगा? वृद्धि होना ही मानसिक विकास है। अब मानसिक विकास, कल्पना, चिंतन, बुद्धि, ये सब जो होगा तब जितनी बार अगर हम मानसिक विकास मानसिक विकास करते हैं, मतलब इन सभी चीजों में क्या है? विकास हो। ठीक, इन सब चीजों में। अभी कोई चीज ऐसा नहीं है कि घर का सामान ले जा करके बाहर गया था खेलने, वहीं छोड़ के चल दिया है, फिर कहें जाओ लेके आओ कि हम नहीं जाएंगे, जिसका जाए उसका जाए, वो अब नहीं बोला, क्योंकि जानता है कि अब हमारा नुकसान और हमारा फायदा क्या है। अब वो धीरे धीरे उसको समझ में आएगी, जिम्मेदारी आएगी। पाठ्यक्रम का अर्थ दौड़ का वह पथ है जिस पर दौड़कर बालक अपने व्यक्तित्व का विकास करता है। पाठ्यक्रम क्या है? पाठ्यक्रम एक ट्रैक है, एक रास्ता मिल जाता है, ठीक, जिस पर बच्चा चलता है और चल कर करके जो उसका विकास है, अपने उसका व्यक्तित्व का, वो अपना व्यक्तित्व का विकास करता है। पाठ्यक्रम शिक्षक के हाथों में एक साधन है। पाठ्यक्रम क्या है? शिक्षक के हाथों में एक साधन है, उसी की सहायता से बच्चे को इस स्थिति से उस स्थिति तक पहुंचाता है। कभी कभी क्या सोच लेता है कि वह साधन को साध्य मान लेता है कि नहीं, हमको यही पाठ्यक्रम में पूरा करना है, वो ऐसा सोच लेता है, वो गलत है। जिससे वह अपने छात्र को अपने कला क्षेत्र में, कला कक्षा में अपने शैक्षिक लक्ष्यों के अनुसार ढालता है, अर्थात उसके अनुसार वह कार्य करता है। यह कथन कनिंघम का है। ठीक, क्या करता है? शिक्षक के हाथों में एक साधन है, क्या? पाठ्यक्रम, जिससे वह क्या करता है, अपने छात्रों को जहां ले जाना चाहता है वहां तक शैक्षिक लक्ष्यों को प्राप्त करवाता है। बालकों के सर्वांगीण विकास का दायित्व तो शिक्षक एवं बालक दोनों पर होता है, केवल एक पर नहीं होता है। सर्वांगीण विकास के लिए शिक्षक पर भी और बालक पर, ठीक, ये दोनों पर होगा। और हमको तो लगता है बल्कि माता पिता भी कुछ कुछ चीजों में क्या होते हैं, माता पिता खुद नहीं चाहते हैं। जैसे आप एक क्वेश्चन देखेंगे आता है कि संस्कृत में कि पाकशाला में एक शिक्षिका थी, वो बच्चों से, लड़कों से खाना बनवाने की शिक्षा, मैंने लड़कों को खाना बनाने की शिक्षा दे रही थी, जबकि लड़कियों से वो दूसरा काम, सिलाई काम करवाते, ऐसा कुछ था, माने सिलाई नहीं, कुछ और दूसरा काम करवाते, फिलहाल लड़के के बारे में था। तो एक वहां पे गार्जियन पहुंचता है, वो भड़क जाता है, कहता है कि ना, हमारा बच्चा जो है खाना नहीं बनाएगा, हमारे पूरे खानदान में कभी भी आदमी खाना नहीं बनाए, हम अपने बच्चों को नहीं सिखाएंगे। तो वो उस जगह पे भाई तो बहुत ही बड़ा शिक्षक के ऊपर आता है, कैसे समझाए, कैसे क्या करे। और उस क्वेश्चन में सोचो जो उत्तर माना गया हो, यही माना गया है कि उस समय पर उस समय पर बच्चे को भाई उसके कार्य से हटा दे। ऐसा भाई समझने समझाने वाली बात तो है, मतलब एक एक तरीके किया कि शिक्षक है बच्चे को समझाने के लिए, माता पिता को समझाने के लिए नहीं, गार्जियन को नहीं, क्योंकि कोशिश करता है, बताता है, सोचता नहीं हमारा ये उद्देश्य नहीं यह है, सफाई तो देगा ही देगा, समझाने की कोशिश करेगा। हाँ ये बात हो सकती है कि उस अर्थ में यह हो जाए कि हाँ तत्काल में पहले उस बच्चे को वहां से हटाओ ताकि यह जो विवाद या जो फिर ये बातचीत चल रहा है इसको बच्चा ना सुने। मतलब उस ऐसा क्वेश्चन बना है तब मैं बताऊं, अदरवाइज नहीं बनता।
हड्डियों का विकास 16 वर्ष की अवस्था तक होता है, फिर हड्डियां उसके बाद नहीं बढ़ती घटती हैं, ठीक है, ऐसा। तो कुल मिला जुला कर करके जो पॉइंट है आप पॉइंट पे रहिए। जब क्वेश्चन कभी इससे संबंधित आए और जहां पे अगर वह उत्तर फलाने माने के नहीं, इसका यह उत्तर यह है, तो आप मानिए। विश्वास नहीं होगा, बिहार पीसीएस में बहुत सरल सरल क्वेश्चन के उत्तर आयोग वालों ने बहुत गलत गलत माना है। बहुत सरल सरल क्वेश्चन जिसपे कि यह अब मतलब सोचा तक नहीं जा सकता था कि ऐसे प्रश्न में वो उत्तर माने, तो यह बहुत गलत है। ऐसे जगहों पर उनको कम से कम सोचना चाहिए कि यार हम क्या कर रहे हैं, कम से कम समझ लें, कर लें। तो इस समय हर एक विभाग में हम देख रहे हैं, हर एक आयोग में जो कुछ वहां पे ऐसे बुद्धिमान व्यक्ति चले जा रहे हैं जो कि ऐसे ऐसे उत्तर दे रहे हैं। आप खुद अपने तमाम टेट की परीक्षाओं में देख लीजिए, कई बार क्या होता है, हर बार आंसर की आती है और कितने गलत आंसर किया। अच्छा, बिहार में इसलिए मैं बोल रहा हूं ना कि गलत आंसर की आया और उसी पर रिजल्ट भी जारी हो गया था, मैं इसलिए बोल रहा था। आप उसको देखिए किस साल का है, कैसे है, आप लोग खोज लीजिएगा, पता चल जाएगा। मैं नाम नहीं लूंगा आप कुछ इससे ज्यादा। निचली कक्षा में, और वहां का छोड़िए, अपने उत्तर प्रदेश में भी बहुत सारे करीब 35-40 क्वेश्चन जो है पिछले दो पीसीएस की परीक्षाओं के आप देख लीजिए, 20 वाला और 19 वाला, 19-20 वाले में देख लीजिए, इतने क्वेश्चन के आंसर गलत मिले हैं। क्या कर रहा है आयोग, मजाक बना के रखा है, या फिर वो आप लोगों को गोलू समझता है, जो परीक्षार्थी उनको लोग गोलू समझ रहा है कि मैंने करवे क्या करेगा, या तो ये सोच रहे होंगे। लेकिन ये सब बात गलत है। अब बताओ आयोग वालों की कितना, मतलब हम लोग कितना उनके साथ में जोड़ के चलेंगे, नहीं वही सही है, ये सही है, वो सही है। कुछ पे भाई वाद विवाद उठता है, उत्तर चेंज हो गया तो ठीक है, नहीं उठता है, दब गया तो दब गया, फिर मैटर फिर उसी पे चलता रह गया। कई बार जो है, पहले तो कई बार हमको लगता था, बहुत पहले तो उत्तर भी नहीं चेंज उतना होता था, पहले का आप याद कीजिए कोई एक्टिव नहीं होता था, रिजल्ट आता था पता चलता था। अभी भी हम लोग बहुत सारे कंडीशन में देखते हैं कि जब बहुत सारे लोग हैं जो परीक्षा दे के आए, अब क्या आ रहा है क्या जा रहा है छोड़ें, सीधे जब रिजल्ट आएगा तभी देखेंगे। भाई विश्वास करते हैं, करना तो उन्हीं के हाथ में है। ऐसे बहुत सारे आप लोगों में ऐसे लोग हैं जो, जो कोर्ट में नहीं जा सकते प्रश्नों के उत्तर को लेकर करके, नहीं है उनके पास भाई व्यवस्था, कहाँ से जाएंगे वो, नहीं है उनके पास उतना ज्यादा ग्रुप, कैसे जाएंगे, नहीं जा पाते हैं। कुछ लोग जाते हैं, कभी-कभी तो केवल उन्हीं के लिए आदेश आ जाता है, और कभी-कभी जब वो सार्वजनिक होता है तो सार्वजनिक आ जाता है। अब सबका लाभ हो जाए तो हो जाए, कभी-कभी नहीं होता है। सारी चीजें छोड़िए, आगे देखते हैं। निचली कक्षाओं में शिक्षण की खेल पद्धति मूल रूप से विकास एवं अभिवृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर आधारित है। ठीक, निचली कक्षा में खेल पद्धति क्या है, बच्चे का हर तरीके का जो विकास है, माने उन एक तरीके से मनोवैज्ञानिक सिद्धांत है वो उसी पे है। जैसे कहा तो खेल खेल में सिखाओ, तो निचली कक्षाओं में वही सीखता है उसी तरीके से। बालकों की सोच अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभव एवं प्रत्यय से होती है। यह अवस्था 7 से 11 वर्ष तक, अर्थात अभी बच्चा अभी बिना मूर्त वाले चीजें नहीं, मतलब अगर जोड़ना है, अगर 2 में 5 जोड़ना है तो ऐसे नहीं जोड़ पाता है। आप बताइए कि दो पेन यहाँ है, पाँच पेन और आ गए, अब कुल कितने पेन हो गए? तो वह पेन दिमाग में या फिर ऐसे पेन अगर आप रख देंगे तो पेन इधर उधर कर करके जोड़ लेगा, अर्थात मूर्त रूप में अभी समझ पा रहा है, अभी अमूर्त नहीं हो रहा है। अब जब वह बारह से ऊपर जाएगा धीरे धीरे, तब वह अमूर्त सोचेगा, मतलब चौथी पांचवी कक्षा में धीरे धीरे सो, सोचने लगता है, अमूर्त चीजों पे काम करने लगता है। अच्छा, यही कारण है कि गणित में बच्चे थोड़ा सा कमजोर हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि वहां पर अमूर्त गणनाएं होती हैं, इसलिए वो समस्या झेलने लगते हैं। जब तक मूर्त, इसीलिए उनको सिखाने वाला जो प्रोसेस होता है वो मूर्त से ही प्रारंभ किया जाता है, ताकि वो धीरे धीरे सीखते हैं, तब फिर अमूर्त की ओर चलते हैं। तो मूर्त से अमूर्त की ओर। बचपन के सांप्रतिक दृष्टिकोण की मान्यता के अनुसार बचपन वृद्धि एवं परिवर्तन की अनूठी अवधि है। बिल्कुल सही बात है भाई, बचपन में बहुत सारे चेंजेस होते हैं, वृद्धि होती है। जैसे शैशवावस्था ही ले लीजिए, हाथ पैर कितना विकास होता है, बहुत सारी शब्दावलियों को बच्चा सीखता है, बहुत कुछ होता है उसमें, हाँ, नाम का विस्फोट होता है। संक्षिप्त रूप पी एस आर एन जो कि विकास से संबंधित है, समस्या समाधान तार्किक व आंकिक क्षमता की व्याख्या करता है। समस्या समाधान, तार्किकता और आंकिक क्षमता। प्रॉब्लम, प्रॉब्लम सॉल्विंग, रीजनिंग और जो ये न्यूमेरिकल वाली क्षमता है वो न्यूमेरिकल एबिलिटीज, ऐसा। तो प्रॉब्लम सॉल्विंग जो आ, आ, समस्या समाधान है, रीजनिंग, तार्किकता और एन फॉर जो न्यूमेरिकल वाला आता है, न्यूमेरिकली आंकिक क्षमता, ठीक, पी एस आर एन उससे संबंधित है। कभी कभी आ जाता है कि किससे संबंधित है, दिमाग नहीं काम कर पाता उस टाइम पर, तो ध्यान देना भैया वो इसी संबंधित है। विकास के सिद्धांत के अनुसार सभी की विकास दर समान नहीं होती, कुछ लोग बहुत तेज से विकास कर लेते हैं, कुछ लोग स्लो स्लो करते हैं, ऐसा होता है। अर्थात क्वेश्चन आ सकता है क्या विकास की दर सभी में समान होती है, तो आप बताओगे नहीं, सभी में समान नहीं होती। सभी में मतलब क्रम फिक्स होता है, एक क्रम से होता है, लेकिन एक कहो कि रेट जो है उसका तो स्लो फास्ट होता है। किशोर दुष्टैम स्वयं के सरोकार का अनुभव करता है। मिश्रित आयु वर्ग वाले विद्यार्थियों की कक्षा से व्यवहार रखने वाले शिक्षक के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण विकासात्मक अवस्थाओं का ज्ञान है। मिश्रित आयु वर्ग वालों के लिए भी अब देख लीजिए, जिसमें बहुत सारे बच्चे होते हैं उसमें यह सर्वाधिक महत्वपूर्ण विकासात्मक अवस्थाएं हैं, उनका ज्ञान होना है। ठीक, शिक्षक के लिए सबसे जरूरी यह बात है कि किसमें बच्चे का ज्यादा से अधिक विकास हो, भले से वो छोटे बड़े हैं तो क्या हुआ, उसको देखना पड़ेगा भाई, बहुत सारा कंडीशन होता है उसमें, तमाम टेक्निक लगाएगा। संकल्पनाओं की व्यवस्थित प्रस्तुति विकास का सिद्धांत विकास विषम जातीयता से स्वायत्तता की ओर अग्रसर होता है, ये संबंधित हो सकती, अग्रसर होता है से संबंधित हो सकती है। मतलब जो जो विकास है किस किस से संबंधित हो सकता है कह रहे हैं, तो संकल्पनाओं की व्यवस्थिति प्रस्तुति विकास के सिद्धांत विकास की विषम जातीयता से स्वायत्तता की ओर अग्रसर होना।
थोड़ा कुछ है नहीं, बस एक एक शब्द है उसमें, माने संकल्पनाओं की जो व्यवस्थित है प्रस्तुति, मतलब एक तरीके से आ, सही तरीके से प्रस्तुति होनी चाहिए संकल्पनाएं। टेढ़ा मेढ़ा घास पाँच कर दोगे तो नहीं समझ में आएगा। तो उसका एक क्रम हो, उस सिद्धांत के अनुसार हो। विकास विषम जातीयता से स्वायत्तता की ओर, मतलब स्वायत्तता मतलब जो चीजें दूसरे से भी संबंधित था अब वो अपने पर अब स्टेबल हो रही है, मजबूत हो रही है, उस पर अपना अधिकार हो रहा है, उधर होता है। जो बहुत सारी चीजें हम नहीं जानते हैं, धीरे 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 अब जानने लगेंगे। विकास का परिपक्वता से वही संबंध है जो उद्दीपन का प्रतिक्रिया से है। क्वेश्चन आता है कि विकास का परिपक्वता से वही संबंध है जो उद्दीपन का किससे है। अगर हम कोई स्टिमुलस कोई चीज लगाते हैं, जैसे हम आपको एक चाटा मारेंगे तो आप या तो हमको गाली देंगे या फिर आप हमको भी मारेंगे। तो जो हम एक चाटा मारे हैं तभी आप हमको मारे हैं, तो हम पहले उद्दीपित किए हैं तब फिर आप बोले हैं। मैं आपको जब गर्मी दूंगा तो आप ठंडे में भागेंगे, आप ऐसे ठंडे में नहीं भागे रहे थे, हम आपको गर्मी दिए तो घाम में या धूप में ले गए, आप गर्म किए आपको तो कहाँ गए आप, ठंडी में भागे। तो जो हम यहाँ गर्म किए हैं यह उद्दीपन है, और वह क्या हुआ, प्रतिक्रिया निकला कि प्रतिक्रिया क्या हुआ कि आप यहाँ से वहां भाग गए, छाया में भाग गए। या आप ऐसे फैन नहीं चला रहे थे, जब गर्मी बढ़ी तब आप फैन चढ़ाए चलाए, तो क्या मिला, गर्मी अगर हम बढ़ाए हैं तो मतलब गर्मी बढ़ाना एक उद्दीपन हुआ और प्रतिक्रिया में आप क्या किए, फैन चलाए। तो वही कर रहे हैं, विकास का परिपक्वता माने जब विकास होगा तो परिपक्वता अपने आप आ जाएगी, विकास नहीं होगा तो परिपक्वता कैसे आएगी। जब गर्मी हम नहीं देंगे तो आप फैन नहीं चलाएंगे, आप वैसे ही मस्त हैं, क्या टेंशन, वो वाली बात। तो विकास का जो परिपक्वता से संबंध है, माने विकास के फलस्वरूप व्यक्ति परिपक्व होता है, तो वैसे ही जब हम उद्दीपन कोई देता है तो उसका प्रतिक्रिया मिलता है। ठीक, यह कभी कभी मिलाने के लिए आता है कि इसका यह संबंध इसके किससे साथ है। आगे देखिए, मानसिक परिपक्वता की ऊंचाइयों को छूने के लिए प्रयत्नशील रहना किशोरावस्था से संबंधित है। माने यह मानसिक परिपक्वता की ऊंचाई को छूने के लिए बहुत कोशिश कर रहा होता है बच्चा, तो वह किशोरावस्था में होता है। उसके बाद ही तो परिपक्वता में भाई वो आता है, परिपक्व हो जाता है जब युवावस्था में पहुंचता है। विकास के किशोरावस्था काल को अत्यधिक दबाव तनाव का काल कहा गया, बार बार यही लाइन है। किसी बालक द्वारा खिलौने तोड़कर उसके अवयवों को देखने के लिए उसे अलग अलग कर देने की स्थिति में उसकी जिज्ञासु प्रवृत्ति को बढ़ावा देकर उसकी ऊर्जा को दिशा प्रदान किया जाना उचित है। और यह जब बच्चा बालक होता है, बाल्यावस्था में होता है, तब धीरे धीरे करना स्टार्ट, तब वो जोड़ करके तोड़ने वाला काम करने लगता है, बिल्डिंग ब्लॉक्स वाली चीजें, खिलौने को तोड़ेगा, देख लेगा, उसके अंदर बड़ा सोचेगा, समझेगा, ये जिज्ञासु हो जाता है ना बच्चा, बहुत ज्यादा जिज्ञासु होता है जानने के लिए कैसे कर रहा है, क्या है इसके अंदर, वो तोड़ना फोड़ना। आप याद कीजिए कि बच्चों को छोटा भी कोई भी एक खिलौना दिलवाइए जब वो बच्चे हैं, बाल्यावस्था में है, आप मेला में जाइए, कोई सामान लेके आइए, वो शाम होते होते तोड़ डालेगा उसको, नहीं शाम तो अगले दिन एक दो दिन तक का गेम है पूरा, फिर वो निचोड़ पिचोड़ तोड़ ताड़ लपेट सब बराबर।
बाल्यावस्था मानव विकास की अवस्था है जिसे सुनहरी अवस्था कहा जाता है। बहुत बच्चा उसमें जिज्ञासु होता है। हुँ? अब सुनहरी अवस्था कहा जाता है जिसको आप याद करना बाल्यावस्था कहा जाता है। बच्चे अपने वृद्धि एवं विकास हेतु कठोर परिश्रम करते हैं, यह मैस्लो का कथन है। ठीक है, मैस्लो कहते हैं कि बच्चे अपने वृद्धि एवं विकास हेतु कठोर परिश्रम करते हैं। बिल्कुल करते हैं, नहीं करेगा बच्चा तो कौन करेगा, सोचो। सिगमंड फ्रायड की विकास अवस्थाओं के अनुसार अव्यक्तावस्था को प्रारंभिक विद्यालय आयु समझा जाता है। अव्यक्ता का इसलिए कि यहाँ पे बाल्यावस्था को, ठीक है, अव्यक्त ना बाल्यावस्था का ये वो क्या है आपका प्रारंभिक विद्यालय का आयु समझा जाता है। ये आपका फ्रायड भी कहें चाहे जो भी, जब जो प्रारंभिक वाला जो है वही प्रारंभिक विद्यालय में पाँच से बारह वही है। ठीक, किशोरावस्था में संवेगों की तीव्रता नई परिस्थितियों से संघर्ष के रूप में प्रकट होती है। बाल्यावस्था पे यहां ध्यान देना, ठीक है। किशोरों में संवेगों की तीव्रता नई परिस्थितियों से संघर्ष के रूप में प्रकट होता है, अर्थात जो नई परिस्थितियां आएंगी अब उससे वो संघर्ष करेगा, यह चीज मिलता है बच्चों के। देखो ये सब पॉइंट है, एक एक पॉइंट, एक एक पॉइंट है, समझते मूल समझाने समझाने वाली बात तो हम लोग पीछे क्लास में कर ही चुके हैं। अब हम लोग एक एक पॉइंट को पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं कि उसमें क्या कह रहा है। दो बार तीन बार अगर आप सुन लेंगे, पढ़ लेंगे तो सारी बातें दिमाग में घुसी रहती हैं। बच्चों के शाब्दिक या गैर शाब्दिक दंड देने का परिणाम उनके स्वयं के प्रति अवधारणा को नष्ट करना होता है, चाहे आप शाब्दिक दंड दें चाहे अशाब्दिक। अब शाब्दिक दंड मतलब वही गाली उली दे दीजिए, डांट दीजिए, हाँ? अशाब्दिक में मार पीट दीजिए कुछ दूसरे तरीके से, तो क्या होता है उसके प्रति अवधारणा को नष्ट करना है, मतलब वो क्या करेगा, वो जो उसके विचार चल रहे थे दिमाग में अब उससे डरेगा, वो नहीं करेगा। जैसे मान लीजिए कि उसका मन करता था कि इस खिलौने को खोल करके देखें कि इसके अंदर क्या है, तो, तो जब तक वो मम्मी आई चार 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 खिलौना तोड़ रहा है, खोल रहा है, मतलब फिर वो नहीं खोल के देख पाएगा, उसकी जिज्ञासा बनी रह गई, वो सब दबा करके रख जाएगा, अर्थात उसकी अवधारणा जो थी नष्ट हो जाएगी तरीके से। बहुत एक तरीके बहुत हर काम में उसको आप डांट दोगे, कोई काम करेगा, कहीं भी कुछ खेलता, जानते हैं कि बच्चे जो है बाल्यावस्था में बिना मतलब देर खूब दौड़ते कूदते रहते हैं, आप उसमें डांटने फटकाने लगोगे फिर वो डर के मारे बैठ जाएगा, अर्थात वो सुस्त होने लगेगा। और उसमें सबसे बड़ी भूमिका जानते हैं यही सब शाब्दिक और अशाब्दिक दंड देने वाले ही लोग होते हैं। बच्चे जिज्ञासु प्राणी होते हैं जो अपने चारों ओर के जगत को खोजने के लिए ही तर्क एवं क्षमताओं का उपयोग करते हैं। मतलब बहुत सारा आसपास जो भी चीज दिखाई देगा सब में वो अपना ज्ञान लगाने लगेंगे। किशोरावस्था में अहम केंद्रितता का विकास नहीं हो पाता, अर्थात वो अपने आप वाले पे उसकी अपने आप सेंट्रलाइज, अपने पे डिपेंड है, वैसा कुछ नहीं। अभी वो खूब उड़ रहा होता है, दीवा स्वप्न देख रहा होता है। अभी जब वो जब कई जगह से जब धोखा खाएगा फिर तो क्या हो जाएगा, तब जमीन पर, तब धरातल पे आएगा। और हमको लगता है कि हर एक बच्चे को जिंदगी में उसका एक दो बार जो है दिल टूटना ज़रूर चाहिए, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो। जब एक दो बार जब टूटेगा ना, तब उसको यथार्थता का अनुभव होगा, तभी वो सच्चे ज़िंदगी में जा पाएगा, अदरवाइज़ उसका मज़ा नहीं सक पाएगा। तो एक दो बार जो है होना चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि अब उसको तोड़ने के लिए जो है आप एकदम लालायित रहें कि नहीं हम दो बार पहले तोड़ेंगे ही तब फिर जोड़ेंगे आगे किसी तीसरे से, ऐसी बात नहीं है। लेकिन एक दो बार धोखा खाना ज़रूरी है, वो पूरा ज्ञान उसी से खुलता है, अदरवाइज़ खुलेगा नहीं, संभलेगा ही नहीं ऐसे। ठीक, आगे देखते हैं। ऐसा मैंने अभी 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 आप सुनोगे बड़े बड़े लोग, अच्छे अच्छे लोग, डॉक्टर साहब लोग बताए हैं और आप सुने होंगे कि हाँ ऐसा बात क्यों कहा जाता है। फिर अगर आप लोग जोड़ दोगे तो मैं बता भी दूँगा आगे कि हाँ कौन बोले हैं, आप देख सकते हो। विकास सर भी बोले हैं, विकास सर आप खुद सीधे देख लो। एकाग्रता तथा सृजनात्मकता का संबंध बौद्धिक विकास से है। एकाग्रता तथा सृजनात्मकता का संबंध बौद्धिक, मतलब यह एकाग्रता किससे संबंधित है? बौद्धिक विकास। सृजनात्मकता बौद्धिक, बौद्धिक विकास हुई होगी तभी ये दोनों चीजों पे आप काम कर पाएँगे, अदरवाइज़ नहीं कर पाएँगे। ठीक है, आप लोग सभी लोग जानते होंगे विकास दिव्य कीर्ति सर, और बहुत सारे लोग जानते हैं, हिंदी के बहुत बड़ी बढ़िया अच्छे जानकार हैं और यूपीएससी की तैयारी कराते हैं, आप सभी लोग जानते होंगे। जो लोग नहीं जानते हैं कभी सुनिएगा, बड़े अच्छे से बहुत कुछ समझने जानने को मिल सकता है। सीखना तथा परिपक्व परिपक्वन दोनों ही मानसिक वृद्धि और विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। सीखना तथा परिपक्वन दोनों ही क्या करते हैं? मानसिक वृद्धि और विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। क्या? सीखना और परिपक्व दोनों, लर्निंग और ये जो एक मैच्योरिटी है, ये दोनों। मनोवैज्ञानिकों के अनुसार मार्गांतरीकरण द्वारा मूल प्रवृत्तियों में परिवर्तन लाया जा सकता है। अर्थात मूल प्रवृत्तियाँ जो है उसको चेंजिंग, बच्चा अगर थोड़ा गलत रास्ते पे जा रहा है तो उसका रास्ता बदल देने से उसके व्यवहार में परिवर्तन देखने को मिलेगा। अब ऐसा भी नहीं है कि वो गलत रास्ते पे जा रहा है उसको छोड़ ही दो कि अब तो बदलवेगा नहीं करेगा। लोग तो बताए थे कि चार पांच साल में जो करना होता है कर लेगा, अब आगे तो सब नाश होगा। ना ना, अभी आप उम्मीद ना छोड़िए, आगे उसके रास्ते बदलिए, सुधर सकता है। तीन अथवा चार वर्ष की अवस्था तक बालक की दृष्टि एवं श्रवण इंद्रिय पूरी तरह विकसित हो चुकी होती हैं। दृष्टि और कान, देखना और कान, मतलब जो इनपुट वाले दोनों साधन हैं, ये दोनों लगभग पूर्ण विकसित हो चुके होते हैं। ठीक, आपको पता होगा कि जब बच्चा जन्म लेता है तो उसके तीस घंटे तक, तीस घंटे बाद ही उसका जो है देखने वाली क्षमता धीरे धीरे आती है, दृष्टि ज्ञान, दृष्टि इंद्रिय। कक्षा एक और दो स्तर के बच्चे मूर्त अनुभवों से शीघ्र सीखते हैं। मैं बताया ना कि जो छोटे बच्चे होते हैं वो अभी अमूर्त कल्पना या अमूर्त चीजें नहीं कर पाते हैं, वो अभी मूर्त में ही काम करेंगे, जोड़ना घटाना जो भी सीखना पढ़ना रहेगा वो मूर्त चीजों पर ही आधारित वो सारे काम कर सकते हैं, अभी वो बच्चे हैं। स्नायु मंडल का संबंध शारीरिक विकास से है, जो पूरा तंत्रिका तंत्र है उस वो सब कुछ शारीरिक विकास से मतलब है, वो मानसिक नहीं है। जबकि स्मृति माने यादाश्त, अभिप्रेरणा, समायोजन, इसका मानसिक विकास से।
ठीक, तो वो जो बौद्धिक वगैरह है, ये सब चीज चिंतन वगैरह है, वो मानसिक विकास से संबंधित है। और ये जो स्नायुमंडल है, शरीर का हाथ पैर बढ़ना, छोटा होना, ये सब ये सब सारी चीजें शारीरिक विकास है। कई बार बीच बीच में आता है शारीरिक विकास, मानसिक विकास, शारीरिक विकास, ये सब सारी कई बार शब्दों का प्रयोग होता है। तो कुछ लोग नहीं समझ पाते हैं कि हाँ मानसिक विकास में क्या क्या चीजें आता है, या फिर ऐसे ही बस कुछ भी बोलते जाओ शारीरिक विकास हो गया, कुछ भी बोलते जाओ मानसिक विकास हो गया, ऐसा नहीं। अब अगर हम कहें कि जैसे कोई कोई कहानी हो या कुछ कोई तरकीब हो, अगर हम कोई कोई भी कथा या कोई भी दृष्टांत है अगर हम सुने हैं और याद है तो वह मस्तिष्क से मतलब है उसका। तो अगर माइंड डेवलप किया रहेगा, जितना अच्छा साफ सुथरा रहेगा, बढ़िया रहेगा, स्मृति तेज रहेगी, याददाश्त अच्छा रहेगा, उतने दिनों तक हमको याद रहेगा, अदरवाइज हम भूल जाएंगे। तो मानसिक स्थिति अच्छा होने का मतलब है कि दिमाग मजबूत होने का मतलब है कि आप सारी चीज़ों को सही तरीके से कर पा रहे हैं, वो आप कहोगे। अब पता चला कि आप पढ़े बहुत पहले बहुत अच्छे थे और कुछ दिनों के बाद नारायण भगवान के साथ ऐसा ना हो, वो दिमाग में प्रेशर बढ़ा, क्रैक हो गया, फिर वो लगा उल्टा सीधा काम करने, तो उसका मानसिक विकृति की अवस्था आ जाती है, वो पागल हो जाता है बेचारा। तो फिर क्या करता है कि वो जो जानता रहता है वो उसका सही प्रयोग नहीं कर पाता है, फिर वह एक विकृति है, एक समस्या खड़ी हो जाती है, तो अलग कंडीशन है। शारीरिक में जैसे हाथ पैर अंगुलियां ये सब काम करे, आंख मुंह नाक जीवा है ये सब काम करें, ये सब ये ये जो है इस तरीके से इस इन सब में अगर विकास होता है तो वह शारीरिक विकास है। ठीक है, ये सब क्या है, सब शारीरिक विकास है। जिह्वा एक सही तरीके से नहीं चला, टुटुरा पुटुरा कर रहा था, ये भी एक तरीके से शारीरिक विकृति में ही आएगा, क्योंकि शरीर के अंग है जिह्वा, जिह्वा सही तरीके से नहीं अभी प्ले कर रही है, उसमें एक समस्या आएगा। तो धीरे धीरे प्रैक्टिस करते करते वो भी सही होता है। अगर सही विकास हुआ होता तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका जिह्वा थोड़ी छोटी हो जाती है, वो चाह के भी बहुत मतलब ऐसा नहीं हो बोल पाते हैं। कभी कभी आप लोग सुने होंगे, जैसे आंख की जो गोलाई है यह अगर बदल जाए, अगर यह आंख की गोलाई थोड़ी छोटी या बड़ी हो जाती है तो क्या होता है, फिर देखने में प्रॉब्लम होने लगती है, ऐसा हो ही जाता है। हालांकि जीवा के साथ ऐसा नहीं होता है। कभी अगर किसी का किसी गलती से कहीं से कट जाता है जीवा, अगर थोड़ा बहुत छोटा बड़ा हो जाता है, कर फिर वो फिर वो नहीं बोल पाता है, क्योंकि उसका विकास बहुत, जो एक बार हो गया हो गया, इसलिए कहता है जो एक बार हो गया वो हो गया। ये कहो कि फिर जिंदगी के किसी समय में बदलने तो नहीं। हाँ, एक बार ये हो सकता है कि आप दाहिने हाथ से लिख रहे थे, कुछ मेहनत करने के बाद में आपकी प्रैक्टिस कुछ साल लिखेंगे तो हो सकता है बाएं हाथ से कुछ आप लिखने लगें, लेकिन थोड़ा अंदर लगता है बार बार कि यार दाहिने हाला या फिर दाहिने हाथ से लिख रहे थे तो बढ़िया था, वही था, अच्छा था। अगर ऐसा ना होता तो सोचो एकलव्य का अंगूठा जो है काट लिया गया, वो फिर अगले दो चार साल जो है उल्टे हाथ से सीख लेता वही, लेकिन नहीं हो पाता। सारी चीज़ें उसी हाथ, उसी अंगूठे, उसी संवेग से सब सारी चीज़ें उसमें आ गई हैं। अब वो सारी चीज़ें जो है दूसरे पे कन्वर्ट करना, तीसरे अंगुली से कोशिश करना, इतना ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं हो पाता है, उतना ज़्यादा नहीं हो पाता। अदरवाइज फिर कुछ लोग कहते भी होंगे कि जो है उसको अगर इतना ही ज़्यादा ज्ञानी था तो एक अंगुली गया था क्या हुआ, इस वाले हाथ से कर लेता, इससे फिर पकड़ पकड़ मारना स्टार्ट कर देता। अब भाई वो कहने के लिए है, कुछ भी कह सकते हैं, लोगों को कहना ही है, कहने में क्या जा रहा है, फ्री का परामर्श तो सभी लोग दे देंगे, जब वो करें तब तो समझ में आए। तो ये रहा आज का जो वन लीनियर जो क्वेश्चन आंसर जो रहे, कुछ महत्वपूर्ण बातें रही इसमें, इसके बारे में हम लोग चर्चा किए। अब आगे हम लोग बढ़ेंगे जिसमें आया बालक का शारीरिक विकास, जो अभी हम शारीरिक और मानसिक विकास के बारे में चर्चा कर रहे थे। अब हम बारी बारी से शैशवावस्था में शारीरिक विकास, बाल्यावस्था में शारीरिक विकास, आगे किशोरावस्था में शारीरिक विकास, इन सबको थोड़ा देखेंगे और उसके बाद फिर मानसिक विकास को देखेंगे, ठीक है। तो कुछ जो है सामाजिक विकास को देखेंगे। तो ये अब अलग अलग विकास को अलग अलग स्टेज में हम देखेंगे कि इस इस उम्र में क्या परिवर्तन रहा, उस उम्र में क्या परिवर्तन रहा, क्या क्या किस किस तरीके से विकास होते हैं बच्चों के अंदर। तो इसको अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट क्लास में, क्योंकि ये क्लास अब आज की लगभग हो चुकी है, इतनी लंबी हो चुकी है और आप लोग भी बड़े देर से पढ़ रहे हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को समझ में आया होगा। ये देखो बहुत सारे फैक्ट वाले बात थे जो पीछे दो तीन क्लासेस चार क्लासेस जो हुई हैं, उसको जो लोग पढ़े थे उनको यह क्लास करना थोड़ा आसान हुआ होगा, उनके लिए थोड़ा सरल रहा होगा। और आगे जब दो दो तीन क्लास फिर आप पढ़ोगे तो फिर से वन लीनियर वाले आएंगे, तो वन लीनियर वाले से थोड़ा सपोर्ट मिल जाता है, रिवीजन करने में आसानी हो जाती है। एक दो बार अगर आप सुन लेते हैं तो आपको दिमाग में थोड़ा कुछ समय तक के लिए स्थायी रहता है। तो चलिए फिर आगे वाली क्लास हम लोग नेक्स्ट वाले क्लास में देखते हैं। तभी के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।